सोरेन होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। hemant soren होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। हमारी मांगे पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो। हमारी मांगे पूरी।
आपको बता दें कि सोमवार की रात आठ बजे के बाद से जिले भर में 108 एम्बुलेंस सेवा फिलहाल हड़ताल पर चली गई है। वजह इसके पीछे बजाय बताई जा रही थी कि पिछले तीन महीने से इनका वेतन नहीं मिला, इसके अलावा और भी कई अलग अलग मांग है। आज हड़ताल का पांचवा दिन है और उसके बावजूद भी इनकी मांग पर अब तक सुनवाई करने वाला कोई नहीं। आपको बता दें कि 108 एम्बुलेंस के हड़ताल पर जाने से आम पब्लिक जिनको अस्पताल जाना पड़ा है उनको काफ़ी कठिनाइयों का सामना पड़ा करना पड़ा है। पुलिस जिले भर में छत्तीस ऐसे एम्बुलेंस है, उसके बावजूद भी क्योंकि सारी जो एम्बुलेंस है वो हड़ताल पर है, ऐसे में लोग जब कॉल कर रहे हैं तो उन्हें ये सेवा नहीं मिल पा रही है। लेकिन अब तक सरकार जो है इस काम को लेकर या फिर कोई भी इनिशिएटिव नहीं ले रही। आइए इनसे बातचीत करते जानने का प्रयास करते हैं कि क्या पिछले चार से पाँच दिनों में किसी ने इनसे संपर्क करने की कोशिश किया नहीं की। बताया जाए कि आज पांचवा दिन है, अब तक इन पाँच दिनों में किसी ने भी आपसे संपर्क किया?
नहीं नहीं, किसी प्रकार का कोई नहीं आया हम लोग के पास अभी तक पूछने के लिए।
कोई माँ कहाँ कहाँ आप लोगों ने मांग रखा था?
मांग हम लोग सी एस ऑफिस में दिए हैं, जहाँ पे हम लोग का न्यूनतम मजदूरी मिलना चाहिए, ऑफिस में दिए, हर जगह हम लोग दे दिए कि हम लोग अभी धरना में हैं, लेकिन फिर भी हम लोग का कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
क्या लगता है कि कब तक पूरा किया जाएगा, कुछ उम्मीद है?
कोई उम्मीद नहीं है, बारह सरकार अंधरा सरकार में कोई उम्मीद नहीं है ना। अभी तक कोई देखने नहीं आया है, कोई सरकारी ऑफिसर अभी तक हम लोग को पूछने तक नहीं आया है कि क्यों आप लोग बैठे हुए धरना में, क्या मांग है क्या मांग नहीं है।
आप बताइए कि इस दौरान काफ़ी लोगों की कॉल्स भी आ रही होंगे, तो फिर क्या उनको जवाब दिया जा रहा है, पब्लिक का क्या रिएक्शन रह रहा है?
पब्लिक को तो नहीं बता सकते, लेकिन हानि तो हो रहा है। लेकिन हम लोग को मतलब जब तक जो मांग पूरी नहीं होगी तब तक हड़ताल नहीं तोड़ सकते हैं, क्योंकि न्यूनतम जो मांग होना चाहिए हम लोग को, जो भी मतलब झारखंड सरकार के अथी में मतलब न्यूनतम मांग होना चाहिए, वो न्यूनतम हम लोग को नहीं दिया जा रहा है। चौदह हज़ार चार सौ रुपया में हम लोग को खटाया जा रहा है, बारह घंटा खटाया जा रहा है, तो इसके वजह से तो अथी नहीं है। ऊपर से जब भी हम लोग हड़ताल कर रहे हैं, आज पाँचवा दिन है, पाँचवा दिन में होते हुए भी अभी तक मतलब कोई सरकारी कर्मचारी आए नहीं है कि क्यों नहीं आप हड़ताल क्यों नहीं तोड़ रहे हैं। और किसी ने कंपनी का जो सदस्य हैं ऊपर से व्हाट्सअप करके या कॉलिंग करके बोला जा रहा है कि आप आप लोग धमकी दिया जा रहा है और बोला जा रहा है कि मतलब आप हड़ताल को ख़त्म कीजिए और धनबाद में लोकल लोकल चलिए, रांची में मत चलिए, ऐसा ऐसा बात मतलब बोला जा रहा है।
मतलब धमकी से आप लोगों के हड़ताल को ख़त्म करने का प्रयास किया जा रहा
हाँ, कोशिश किया जा रहा है कि मतलब धमका के जिस तरह का दबाव से कंपनी को बारह घंटा चलाया जा रहा था उसी तरह से फिर से मतलब चालू किया जाए।
है। बताया जाए कि क्या लग रहा है इस तरह से धमकी भरे कॉल सारे पर सुनवाई नहीं हो रही, कब तक आप लोग आगे हड़ताल आगे जारी रखें?
धमकी से हम लोग डरने वाले नहीं हैं। जब तक हम लोग को सुनवाई नहीं होगा जब तक हम लोग हड़ताल पे रहेंगे अनिश्चित काल के लिए। जेल जाने के लिए भी हम लोग रेडी हैं। प्रशासन का धमकी और हर तरह से P M, E M E, H R हर जगह से धमकी मिल रहा है, लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं। आउटसोर्सिंग कंपनी द्वारा हम लोग काम करने से हम लोग को बहुत नुकसान है और N R H M outsourcing से ही काम करवा रही है हम लोग से।
हम लोग को उतना दिन से मतलब अच्छा से हम लोग काम करते आ रहे थे, लेकिन जब दुर्गा पूजा आया, दुर्गा पूजा आने के बाद हम लोग को पेमेंट नहीं मिला। अभी हम लोग को बोला जा रहा है कि नया जो ज्वाइनिंग किए हैं, नया ज्वाइनिंग वाले आप लोग को पेमेंट मिल चुका है एक महीना का, तो आप लोग ज्वाइनिंग कर लीजिए। अभी काम करने के लिए हम लोग को बोला जा रहा है, हम लोग को धमकी दिया जा रहा है कि काम से निकाल देंगे, आप लोग नहीं कीजिएगा तो काम से निकाल देंगे। और पुराने वाले जो उन लोग को पेमेंट अभी तक नहीं दिया गया है, तो उसके लिए उन लोग को छोड़ के हम लोग को अभी धमकी दिया जा रहा है, हम लोग को काम से निकालने का एक दे रहे हैं। कोई ठिकाना नहीं है मैम। जैसे कि अभी हम लोग को दुर्गा पूजा हड़ताल की, हड़ताल के चलते हम लोग को पेमेंट मिला। अगर हम लोग ज्वाइनिंग भी कर रहे हैं तो कोई ठिकाना नहीं है, अभी अगला महीना हम लोग को पेमेंट नहीं भी दे सकते हैं।
क्योंकि एक कंपनी एक्सचेंज होने वाली है, इसी की वजह से हो सकता है ये कंपनी जाएगी तो वो भी जो जो पैसा जो हम लोग काम करेंगे वो फिर जैसे पिछली कंपनी दो महीना के गया, इसे भी एक डेढ़ महीना करवाएगा, ये भी लेके चल जाएगा।
तो बिल्कुल साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि इन लोगों के अंदर काफ़ी आक्रोश है। इन लोगों ने बताया कि पिछले पाँच दिनों से ये हड़ताल पर है, लेकिन अब तक इस मामले में कोई भी सुनवाई करने नहीं आया। अलग अलग व्हाट्सएप नंबर से जो कंपनी के बाकी लोग हैं, जो एचआर हैं, ये कॉल करके इनको धमका रहे हैं कि आप काम पर वापस आ जाए, नहीं तो आपके लिए सही नहीं होगा। साथ ही साथ जो न्यू एम्प्लॉय है उनके अंदर ये बात डाल भी की जा रही है, उनको कहा जा रहा है कि आप लोग एटलीस्ट ज्वाइन कर ले, जो पुराने उनको छोड़ दे। इन लोगों के अंदर ऐसी भी डर की स्थिति बनी हुई है कि शायद कंपनी में चेंजेस होने वाला है, जिसकी वजह से इनका जो बकाया राशि है पिछले तीन महीने का वो वापस से फंस जाएगा। तो साफ तौर पर देख सकते हैं कि पूरे पूरे जिले में जो 108 एंबुलेंस की सेवा देते हैं मरीजों को, उनके परिवार वालों को दिन रात सेवा करते हैं, ऐसे लोग खुद आज ऐसी स्थिति में है कि वो अपने पेमेंट की यहाँ पर मांग कर रहे हैं, जिसको लेकर हड़ताल कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ स्थायी करने की मांग कर रहे हैं। आउटसोर्सिंग की वजह से काम करने में इन लोगों को कई अलग अलग परेशानियाँ होती है, लेकिन सुनवाई करने वाला कोई नहीं। अब देखते हैं कि कब तक इन लोगों की मांग पूरी होती है, ये हड़ताल आगे भी ऐसी ही जारी रहती है। अपने सहयोगी संतोष के साथ Shambhavi Singh, the news post, Dhanbad.